प्रणाम बच्चों समय बीता हुआ समय अभी और आने वाला समय तो बच्चों जब हम वाक्य में इन तीनों शब्दों को देखते हैं तो हमें यह दिखता है किस प्रकार वाक्य लिंग वचन काल के बदलने से बदल जाता है आएए देखें कैसे लिंग के आधार पर लड़का खेल रहा है लड़ के खेल रहे हैं काल के आधार पर लड़का कल खेल रहा था लड़का आज खेले गा लड़का कल खेलने जाए गा तो बच्चों शब्दों का इन तीनों के कारण बदलाव होता है परन्तों हिंदी भाशा में कुछ ऐसे शब्द हैं जिने हम अव्यें इन डिकलाइने बल्स क कहते हैं जिन पर इन तीनों का कोई प्रभाव नहीं होता तो आए बच्चों अव्ये की परिभाशा पढ़ते हैं अव्यें वे शब्द हैं जिनमें लिंग कारक और वचन के कारण कोई परिवर्तन नहीं होता यह कौनसे शब्द हैं क्रिया विशेशन आड़ वर्ब समुच विष्चे-बोधक, कंजंक्शन, सम्बंद बोधक, प्रेपोजिशन, विस्मय आदि बोधक, इंटर जेक्शन, आए क्रिया विशेशन के बारे में पढ़ते हैं, जिन शब्दों द्वारा क्रिया की विशेश्टा का पता लगता है, वह क्रिया विशेशन है, जैसे सानिया मि तेनिस अच्छा खेलती है, यहां पर अच्छा शब्द किसकी विशेशता बता रहा है, क्रिया की, वो कैसे खेलती है, अच्छा खेलती है, कोमल धीरे धीरे गाती है, यहां पर गाती क्रिया है, और कैसा गाती है, धीरे धीरे, तो क्रिया विशेशन क्या हुआ, धीरे धीरे, आईए बच्चों अब क्रिया विशेशन के भेद जान लेते हैं काल वाचक्रिया विशेशन, Adverb of Time जिन शब्दों के त्वारा क्रिया के होने का समय पता चलता है उसे काल वाचक्रिया विशेशन कहते हैं जैसे अभी, कल, जब, तब, पीछे, पस्चात, अब, परसों, आदी मैंने अभी अभी साप को जाते देखा स्थान वाचक्रिया विशेशन, Adverb of Place जिन शब्दों द्वारा करता द्वारा की जाने वाली क्रिया विशेशन के स्थान, जगह का बोध होता है उसे स्थान वाचक्रिया विशेशन कहते हैं जैसे आसपास, यहां, वहां, जहां, बाएं, उपर, नीचे, दूर, पास, अंदर, बाहर, इस तरफ, उस तरफ, आदी मेरे घर के अंदर से लेकर बाहर तक फूलों की सजावट हुई है परिमाण वाचक्रिया विशेशन, आडवर्ब of quantity जिन शब्दों के द्वारा क्रिया विशेशन के या कार्य के परिमाण का बोध होता है उसे परिमाण वाचक्रिया विशेशन कहते हैं जैसे अधिक, कम, ज्यादा, कुछ, खूब, जरा, कितना, उतना, बिल्कुल, आदी बंगाल में चावल अधिक खाया जाता है रीति वाचक्रिया विशेशन, आडवर्ब of manner जिन क्रिया विशेशन शब्दों से करता के कारे करने के तरीके धंग या रीति का बोध होता है उसे रीति वाचक्रिया विशेशन कहते हैं जैसे ध्यान पूर्वक, साबधानी से जटपट, अचानक, ज्यों, त्यों, अवश्य, सच, ठीक, धड़ा-धड, एकाएक, आदी बालकों को ध्यान पूर्वक पढ़ाई करनी चाहिए आप बात करते हैं समुच्य बोधक अव्य की कंजंक्शन कंजंक्शन समुच्य बोधक अव्य, इनका क्या कार्य है, यह दो वाक्यानशों को जोड़ते हैं कैसे? गीता और योगेश के विवाह की तारीक पांच अगस्त है और शब्द, इसने दो वाक्यानशों को जोड़ा है गीता के विभा की तारीक पांच अगस्त है, योगेश के विभा की तारीक पांच अगस्त है और से हमने दोनों वाक्यांशों को जोड दिया सोनिया लखनव से आई, तो हम सब उससे मिलने गए राम और श्याम भाई है पिता जी ने मुझसे कहा, चाहे फ्रोक लेलो या खिलोने लेलो तो बच्चों आये एक साथ समुच्य बोधक अव्य के भेद पड़ते हैं समुच्य बोधक अव्य के भेद समानाधिकरन योजक, इसके भाग हैं संयोजक और तथा एवम व आदी विकल्प बोधक या वा चाहे आदी विभाचक लेकिन किन्तु परंतु पर बलकी आदी परिमान बोधक इसलिए अतह आदी और दूसरा मुख्य भेद है व्यादिकरन योजक क्योंकि की ता की तो आदी अब बात करते हैं संबंद बोधक अव्यकी जिसे हम कहते हैं प्रेपोजिशन यह शब्द संग्या या सर्वनाम का वाक्य में प्रयोग हुए दूसरे शब्दों के साथ संबंद बताते हैं जैसे मेरे तेरे उपर नीचे आगे पीछे निकट आदी बहुत लंबी सूची है तो यदि मैं कहूं कि पुस्तक मेज पर रखी है तो पुस्तक और मेज के बीच का संबंद हमें कौन बता रहा है पर शब्द आएए अब हम संबंद बोधक अव्यों के भेद जान लेते हैं संबंद बोधक के भेद Kinds of preposition संबंद बोधक अव्यों के दस भेद होते हैं काल वाचक पीछे पहले उपरांद आगे आदी स्थान वाचक सामने भीतर अंदर वहां यहां निकट आदी दिशा वाचक इस ओर उस ओर आसपास तरफ आदी समता वाचक तुल्य योग्य भाती अपेक्षा समान आदी साधन वाचक द्वारा सहारे हात माध्यम के साथ आदी विशे वाचक विशे भरोसे सहारे नाम आदी विरुध वाचक विप्रीत खिलाफ उल्टे आदी संग वाचक साथ सहचर आदी हेतु वाचक लिये कारण वास्ते आदी तुल्ना वाचक अपेक्षा सामने आगे आदी विसमे आदी बोधक अव्यय बच्चों विसमयादी बोधक अव्य जो होते हैं वे बहुत तीवर भावों को व्यक्त करते हैं बहुत तेज गुसा बहुत तेज डर लगना इस प्रकार से इनके कितने भेद बनते हैं नौ भेद आईए इनके बारे में पढ़ते हैं विसमयादी बोधक अव्य के भेद, kinds of interjection विसमयादी बोधक अव्य के नौ भेद होते हैं एक हर्ष बोधक, expressing joy, जय, शाबाश, वाह, आदी, शोक बोधक, expressing sorrow, हाई हाई, राम राम, हे भगवान, आदी, ग्रोध बोधक, expressing indignation, चुक, अरे, रुक, आदी, आश्चर्य बोधक, expressing surprise, अरे, ओ, आदी, ग्रिना बोधक, expressing contempt, छी, धिक धिक, हाट, आदी, अनुमती बोधक, expressing consent, हाँ हाँ, सादू, सादू, आदी, भई बोधक, expressing fear, अरे, बाप्रे, त्राही, त्राही, आदी, सम बोधन बोधक, expressing address, हे, ओ, सुनो, आदी, आशिरवाद सूचक, expressing blessing, जीते रहो, दीरगायो हो, दूदो नहाओ, पूतो फलो, आदी, तो बच्चों, इस पाठ में हमने पढ़ा, कि अव्यक क्या होते हैं, और अव्यक क्या भेद होते हैं, चलिए चलिए, तुरंच से पीछे के अभ्यास कर डाले, धन्यवाद,